स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel BLF education hub पर। दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे और अपनी बोर्ड की पढ़ाई ठीक से कर रहे होंगे। तो दोस्तों, हमने इससे पहले फिजिक्स के और केमिस्ट्री के कुछ रिएक्शंस इम्पोर्टेंट कवर किए हैं। आज हम देखते हैं ये फिजिक्स सेकंड का शायद चैप्टर नंबर तीन का विकिरण, जो कि विकिरण तथा द्रव्य की द्वैती प्रकृति है, उसका एक क्वेश्चन है जो कि इम्पोर्टेंट है। तो आज हम देखेंगे कि इस क्वेश्चन की जिसमें पूछ रहा है फोटोन की ऊर्जा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में वो कैसे आती है। तो बहुत ध्यान से समझिएगा और अगर समझ में आ जाए तो भी बताना है कमेंट करके, और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। और अगर समझ में ना आए तो इस टाइप के क्वेश्चंस आप कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं इस टाइप के और ज़्यादा क्वेश्चंस आपको करा दूंगा। तो फिलहाल शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि फोटोन की ऊर्जा के लिए जो हमारे पास फॉर्मूला होता है वो होता है ई बराबर ई बराबर एच न्यू, जहाँ पर ई जो है वो फोटोन की ऊर्जा है, एच जो है प्लांक नियतांक है कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू होती है छः पॉइंट छः दो गुणा दस की घात माइनस चौंतीस। ये हमें याद रखनी है, ये कन्फर्म जो फिक्स वैल्यू है six point six two into ten की पावर माइनस का थर्टी फोर। और न्यू क्या है? न्यू है आवृत्ति, यानी प्रकाश की आवृत्ति। <clears throat> तो यहाँ पर हम तीनों को इस बार फिर समझ लें कि फोटोन की ऊर्जा के लिए फॉर्मूला होता है हमारे पास ई बराबर एच न्यू, जहाँ की ई जो है फोटोन की ऊर्जा है। फोटोन एक बहुत ही छोटा कण होता है इलेक्ट्रॉन के जैसा, और जहाँ पे इसकी ऊर्जा के लिए फॉर्मूला होता है ई बराबर एच न्यू। एच यहाँ प्लांक नियतांक है जिसकी वैल्यू फिक्स होती है six point six two into ten की पावर माइनस का थर्टी फोर, और न्यू क्या है यहाँ पर आवृत्ति है। अब चूंकि हमें इसका मान इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से न्यू के न्यू का फॉर्मूला होता है हमारे पास एक ई बराबर एच न्यू होता है, न्यू बराबर lambda sorry C upon lambda, ये होता है हमारे पास न्यू का फॉर्मूला सी अपॉन लैम्डा, जहाँ पे सी क्या है प्रकाश की चाल है, ये भी फिक्स होती है। प्रकाश की चाल कितनी होती है, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, ये प्रकाश की चाल होती है जो कि फिक्स है, यानी कि तीन लाख ए तीन लाख मीटर भागता है प्रकाश निर्वात के अंदर एक सेकंड में तीन लाख किलो तीन लाख मीटर। तो फिलहाल न्यू बराबर सी अपॉन लैम्डा, जहाँ पे सी क्या है प्रकाश की चाल है, और लैम्डा क्या है तरंग दैर्ध्य है, तरंग दैर्ध्य यानी कि तरंग की लंबाई। तो यहाँ पर हमने फॉर्मूला ये लिखा न्यू बराबर सी अपॉन लैम्डा, जो कि हम न्यू की जगह यहाँ पर पुट कर देंगे C upon lambda, C upon lambda. तो न्यू की जगह ये आ गया कि हमें इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना था, तो E is equal to अब हम जो है यहाँ पर सारी वैल्यू रख देंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालने के लिए। तो सबसे पहले हम रखते हैं एच की वैल्यू जो कि फिक्स है six point six two into ten की पावर माइनस थर्टी फोर और जो हमारी सी की वैल्यू है वो है थ्री इंटू टेन की पावर एट अपॉन में लैम्डा की वैल्यू हमें दी हुई है, यानी तरंग दैर्ध्य हमें दी हुई है lambda is equal to five into ten की पावर माइनस सेवन मीटर। इनकी जो तरंग की लंबाई है, फोटोन की तरंग है, उसकी लंबाई तीन पाँच गुणा दस की घात माइनस सात मीटर है। तो यहाँ पर हम रख देंगे पाँच गुणा दस की घात माइनस सात, ये रख दिया हमने यहाँ पर। और जो हमारा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना है तो हमें इलेक्ट्रॉन का आवेश भी रखना होगा। इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना होता है ये हम जानते ही हैं, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम। तो यहाँ पर एक बार फिर समझ लिए हमने कैसे कैसे क्या है। सबसे पहले हमने फोटोन की ऊर्जा के लिए फॉर्मूला लिखा ई बराबर एच न्यू, और फिर न्यू के लिए फॉर्मूला लिखा हमने सी अपॉन लैम्डा, वो हमने यहाँ पुट कर दिया न्यू की जगह। तो एच सी अपॉन लैम्डा हमारे पास अब फॉर्मूला बन के आया है। तो सबसे पहले हमने एच की जो कि प्लांक नियतांक है जिसकी वैल्यू होती है six point six two into ten की power thirty minus thirty four, और सी की वैल्यू जो है तीन गुणा दस की घात आठ, और लैम्डा जो हमें दिया हुआ है पाँच गुणा दस की घात माइनस सात। इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालने के लिए हमने इलेक्ट्रॉन का आवेश रख दिया है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। आगे देखते हैं E is equal to six point six two ऐसे ही रहेगा यहाँ पर। यहाँ से एक काम कीजिए, यहाँ पे हम जीरो बढ़ा लिए हैं, यहाँ जीरो बढ़ा लिए हमने। अब यहाँ भी पॉइंट के बाद दो अंक हैं, यहाँ भी पॉइंट के बाद दो अंक हैं, तो पॉइंट के बाद अंक सेम करने के लिए हमने ऐसा किया है। अब यहाँ से पॉइंट से पॉइंट हट गया, ये पॉइंट हट गया यहाँ से, तो अब हमारे पास ऊपर छः सौ बासठ बचा है, ये पॉइंट हट गया यहाँ से, तो ये है छः सौ बासठ और गुणा में तीन है, और यहाँ पर दस की घात माइनस चौंतीस, दस की घात माइनस चौंतीस और गुणा दस की घात आठ अपॉन नीचे है five into one hundred sixty. तो जब इसका पॉइंट हट गया तो कितना हुआ, एक सौ साठ हो गया ये। दस की घात माइनस सात और दस की घात माइनस उन्नीस दोनों घात माइनस की हैं तो जुड़ जाएंगी, कितनी होगी दस की घात छब्बीस, उन्नीस से सात कितना हो जाएगा छब्बीस। यहाँ पर ई इज इक्वल टू, आगे देखते हैं हम, सबसे पहले हम इसे दो से डिवाइड कर लेते हैं। ये दो से ये भी कट रहा है, ये भी कट रहा है, क्योंकि ये भी सम संख्या है, ये भी सम संख्या है। दो अट्ठे सोलह, ये जीरो ऐसी आ गई यहाँ पर, दो तिया छः और ये दो तिया छः और दो एकम दो, ये तीन सौ इकतीस आ गया कटने के बाद। अब देखते हैं यहाँ पर, तो अब हमारे पास है तीन सौ इकतीस गुणा तीन गुणा दस की घात माइनस चौंतीस गुणा दस की घात आठ और नीचे दस की घात माइनस सात और दस की घात उन्नीस ऐड होकर छब्बीस हो गई है माइनस की। अब यहाँ पर इस तीन की हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तीन एकम तीन और तीन तिया नौ, तीन तिया नौ। यहाँ पर दस की घात माइनस चौंतीस ऐसे ही रहेगा और गुणा दस की घात आठ ये वाला ऐसे ही, नीचे दस की घात माइनस छब्बीस जो होता है उसे हम ऊपर ले जाएंगे, ये हो जाएगा प्लस का छब्बीस। जब हम घात वाली संख्या को नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे ले जाते हैं तो घात वाली संख्या की चिन्ह बदल जाता है, ये माइनस की थी ऊपर जाकर हो जाएगी प्लस की। अब यहाँ पर नीचे पाँच गुणा अस्सी बचा है, ये कटने के बाद दो से हमने डिवाइड किया था तो अस्सी गुणा पाँच में करेंगे तो पाँच अट्ठे चालीस और ये एक जीरो बाद में लगा दी तो ये चार सौ हो गया। फिर दोबारा समझ लीजिए, यहाँ पर हमने क्या किया, पॉइंट के बाद दो अंक थे तो नीचे पॉइंट के बाद केवल वन पॉइंट सिक्स एक था अंक, तो हमने एक जीरो बढ़ा कर दो अंक कर लिए, पॉइंट से पॉइंट हट गया। छः सौ बासठ बचा यहाँ पर और गुणा में तीन, घात वाली हमने एक जगह कर ली, माइनस चौंतीस, दस की घात आठ ऐसे रहने दी। नीचे दस की घात माइनस सात, दस की घात माइनस उन्नीस, दोनों माइनस की थी, जुड़ गई, माइनस की छब्बीस हो गई और एक सौ साठ गुणा पाँच हमने यहाँ पर लिख लिया। अब छः सौ बासठ भी सम संख्या है और ये भी सम संख्या, दो से डिवाइड कर लिया, दो तिया छः, दो तिया छः, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह और ये जीरो ऐसी आ गई यहाँ पर। अब देखो जरा यहाँ पर ई इज़ इक्वल टू सबसे पहले नौ सौ तिरानवे और अपॉन फोर हंड्रेड ये ऐसे ही रहेगा, दस की घात माइनस चौंतीस ऐसे ही। यहाँ देखो दस की घात आठ और दस की घात छब्बीस कहाँ कैसे हैं, दोनों प्लस की प्लस की ए प्लस के दोनों ऐड हो जाएंगी तो कितने होंगे जुड़ के दस की घात चौंतीस। देखो दस की घात छब्बीस और आठ कितने हो गए, चौंतीस हो गई। <clears throat> अब ई इज़ इक्वल टू नौ सौ तिरानवे और अपॉन फोर हंड्रेड, दस की घात माइनस चौंतीस, दस की घात प्लस चौंतीस, ये हो जाएगा दस की घात चौंतीस में चौंतीस की दस की घात ऐसा समझ लो चौंतीस में चौंतीस घटेंगे तो दस की घात जीरो बचेगी और दस की घात जीरो का मान कितना हो जाएगा एक। तो एक हम गुणा में लिखेंगे तो ई इज़ इक्वल टू नौ सौ तिरानवे और अपॉन फोर हंड्रेड, यहाँ पर दस की घात जीरो बची क्योंकि चौंतीस में चौंतीस घटेंगे तो कितना बचेगा जीरो। तो यहाँ पर दस की घात जीरो का मान कितना होता है एक, यानी किसी की भी घात जीरो उसकी वैल्यू कितनी होती है एक होती है। तो हमारे पास है केवल नौ सौ तिरानवे और अपॉन फोर हंड्रेड। तो यहाँ सबसे पहले हम अब फोर हंड्रेड से नौ सौ तिरानवे को डिवाइड कर लेंगे। तो डिवाइड करने के लिए यहाँ पर कर लेता हूँ मैं, फोर हंड्रेड से डिवाइड करूँगा मैं नौ सौ तिरानवे को। तो सबसे पहले फोर हंड्रेड यानी चार सौ का पहाड़ा दो बार जाएगा इसमें, तो चार सौ दूनी आठ सौ। अब यहाँ पर घटा देंगे हम, तीन में जीरो घटाए तीन बचा, नौ में जीरो घटाई नौ बचा, और यहाँ नौ में से आठ गया एक बचा, ये बचा हमारे पास एक सौ तिरानवे। चूँकि हमें आगे बढ़ना है पहाड़ा तो पॉइंट लगाओ यहाँ से और जीरो बढ़ा लेंगे यहाँ पर हम। अब हमारे पास हो जाएगा उन्नीस सौ तीस, चार सौ पहाड़ा उन्नीस सौ तीस में पढ़ेंगे तो चार का पहाड़ा पढ़ लीजिए केवल, चार चौक सोलह यानी चार सौ चौका सोलह सौ हो जाएगा और चार सौ पंजे दो हज़ार हो जाएगा, तो चार चार बार जाएगा तो चार चौक सोलह यानी कि सोलह सौ हो गया हमारे पास। घटाएंगे जीरो, तीन में जीरो की तीन बचा, नौ में छः के तीन, पॉइंट लग रहा फिर जोड़ बढ़ा ली यहाँ पर हमने, तो ये होगा हमारे पास तैंतीस सौ। अब चार सौ का पहाड़ा तैंतीस सौ में पढ़ेंगे, चार का पहाड़ा पढ़ लीजिए, चार अट्ठे बत्तीस और चार नहीं छत्तीस ज़्यादा हो जाएगा तो हम पढ़ेंगे चार सौ अट्ठे, चार अट्ठे बत्तीस, घटाएंगे जीरो जीरो तीन में दो का एक। फिलहाल हम यहीं तक पढ़ लेंगे बस, क्योंकि हमें दो अंक तक चाहिए बस। तो हमारे पास जो ई इज़ इक्वल टू आया है हमारे पास वो है two point four eight electron volt. तो हमारा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में जो आंसर आया, फोटोन की जो ऊर्जा है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में वो कितना ही है, two point four eight electron volt. अगर हमें एक अंक तक रखना है तो हम इसे कह सकते हैं two point five electron volt. चूँकि इसे छोड़ना है तो ये पाँच से बड़ा है तो एक अंक जोड़ कर लिखेंगे यहाँ पर। एक बार फिर समझ लीजिए यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर सबसे पहले वैल्यू रख दी हमने, एच की वैल्यू ये फिक्स वैल्यू है, और उसके बाद प्रकाश की चाल फिक्स है, ये हमें दे रखी है, तरंग दे दी है, और ये इलेक्ट्रॉन का आवेश रख दिया। पॉइंट के बाद एक अंक था, पॉइंट के बाद दो अंक थे, यहाँ पर हमने एक जीरो बढ़ा ली यहाँ पर, और पॉइंट से पॉइंट कैंसिल कर दिया। अब हमारे पास छः सौ बासठ ऊपर और तीन गुणा में है, दस की घात माइनस चौंतीस, दस की घात आठ मैंने एक जगह कर ली यहाँ पर, नीचे पाँच गुणा एक सौ साठ अलग कर लिया, दो से डिवाइड कर दिया, दो तीन छः, दो तीन छः, दो एकम दो, यहाँ से दो अट्ठे सोलह जीरो। अब यहाँ से हमारे पास बचा तीन गुणा तीन सौ इकतीस, मैंने गुणा कर ली तीन के साथ सात, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, नौ सौ तिरानवे बटे चार सौ, दस की घात छब्बीस, ये दस की घात माइनस सात, दस के बाद उन्नीस जुड़ के हुई थी छब्बीस, ऊपर लेके दस की घात प्लस की हो गई, छब्बीस से आठ हो गई चौंतीस, चौंतीस में चौंतीस घटाएंगे तो दस की घात जीरो बचेगी, बस चार सौ से यहाँ पर हमने डिवाइड कर दिया, आपने डिवाइड देख ही लिया होगा। तो ये हमारा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आंसर आया है। तो अगर आपके समझ में आया हो तो वीडियो ज़रूर लाइक शेयर करना ना भूलें, और अगर आपको कोई डाउट हो तो मुझे व्हाट्सएप पे, जो कि मेरा नंबर है eight one seven one eight five two nine three six, इस पर मुझे वो व्हाट्सएप पे मैसेज कर दिए, जो भी आपके समझ में ना आए फिजिक्स में या केमिस्ट्री में, मैं उसकी वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा ताकि आपके लिए ये सब आसान हो सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी तैयारी में लगे रहिएगा।